हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि senior citizen certificate या फिर senior citizen card अगर आपको बनाना है महाराष्ट्र के लिए तो आप कैसे बनाएंगे। वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे कि आप घर बैठे ही ज्येष्ठ नागरिक सर्टिफिकेट जो है या फिर senior citizen certificate जो है वो आप बना पाएँ और डाउनलोड कर पाएँ। ठीक है, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको इस Website पे आ जाना है जिसका नाम है आपले सरकार dot Maha online dot G O V dot in. इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे आने के बाद आपको पहले तो अगर आप रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा खुद को। न्यू यूज़र यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको ऑप्शन वन चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद यहाँ पे आपकी डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करनी है और आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। एंटर करने के बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। आपको ओटीपी आएगा, ठीक है, ओके कर दीजिए। ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी एंटर करना है और यहाँ पे यूज़र नेम एंटर करना है। यूज़र नेम आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि पैन कार्ड नंबर यूनिक होता है, ठीक है, और वो अवेलेबल भी होता है। इसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और कंफर्म कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको आप फुल नेम डालना है। मराठी में फुल नेम ऑटोमेटिकली आ जाता है। डेट ऑफ बर्थ डालना है, एज ऑटोमेटिकली आ जाता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा आपका एज सिक्सटी प्लस होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद एक्सेप्ट पे क्लिक करना है और रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। आप रजिस्टर हो गए हैं सक्सेसफुली, आपको ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे वापस से आपको इस Website पे आना है और यहाँ पे यूज़र आईडी, ठीक है, पैन कार्ड नंबर जो आपने डाला था यूज़र आईडी में वो, और यहाँ पे पासवर्ड डालना है, कैप्चा फिल करना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके एकदम नीचे आना है और यहाँ पे सामाजिक न्याय व विशेष सहायक विभाग करके दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे सेकंड नंबर पे आता है ज्येष्ठ नागरिक प्रमाण पत्र, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद पुढे जा यहाँ पे दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे वापस यहाँ पे आएगा ज्येष्ठ नागरिक प्रमाण पत्र, यहाँ पे वापस आपको क्लिक करना है। ये प्रमाण पत्र बनाने के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे लिख के आएंगी। स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है और यहाँ पे पुढे जा पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको तीन चीज़ें फिल करनी है, पहला, दूसरा और तीसरा। ये तीन चीज़ फिल कर देके आपने अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो पहले पे क्या है, आपको आपका पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे डालने हैं। यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स प्रॉपरली आपका नेम और नेम बेसिकली यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाता है जो कि आपने यूजर आईडी बनाते वक्त डाला हुआ था। संबोधन यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है कि मिस्टर है, कुमार है, जो भी है आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे पिताजी का नाम आपको डालना है। डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक आएगा और एज ऑटोमेटिक आएगा, ठीक है। इसके बाद मोबाइल नंबर यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो आपको यहाँ पे एंटर करना है। और यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, क्या है जेंडर आपका। ईमेल आईडी मैंडेटरी नहीं है बट डाल देंगे तो अच्छा है और नहीं डालेंगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। व्यवसाय में आपको सेलेक्ट कर लेना है कि आपका व्यवसाय क्या है, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है।
और यहाँ पे आधार क्रमांक है, आपको डालना है तो डालिए, इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद आ जाता है कि आप रहते कहाँ पे, आपका एड्रेस क्या है, एड्रेस आपको प्रॉपरली यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक है। जैसे जैसे जो जो चीज़ें पूछी गई हैं वैसे आप वैसे आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। फिल करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाएंगे और यहाँ पे आता है कि आपका ब्लड ग्रुप क्या है। अगर आपको नहीं पता है तो टेस्ट करवा लीजिएगा कि आपका ब्लड ग्रुप क्या है, वो आपको यहाँ पे डालना है। इसके बाद आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, बट अगर डाल देंगे तो अच्छी बात है। इसके बाद आता है इमरजेंसी में किससे कॉन्टैक्ट करें, तो आप फैमिली मेम्बर में से किसी का नाम यहाँ पे डाल सकते हैं, सो that emergency में कॉन्टैक्ट किया जा सके। इसके बाद यहाँ पे आपको समावेश करा मतलब सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आएगा कि अगर एक बार सबमिट कर देंगे तो वापस इसको एडिट नहीं कर सकते, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ओके करना है और समावेश पे करा पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो आपने एप्लीकेशन किया हुआ उसका नंबर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आपको ओके के क्लिक कर देना है। अब आएगा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए, यहाँ पे आपको फोटो अपलोड करनी है, ठीक है। फोटो यहाँ पे लिखा रहता है पाँच के बी और बीस के बीच के बीच में होना चाहिए, ठीक है, हाइट कितनी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको प्रॉपरली मेंटेन करनी है, फोटो को क्रॉप करके डालना है, ठीक है। यहाँ पे नीचे क्रॉप फोटो का भी ऑप्शन दिखेगा, नीचे यहाँ पे ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके आप फोटो को क्रॉप भी कर सकते हैं और साइज भी रीसेट कर सकते हैं, वो करके आपको यहाँ पे अपलोड करना है फोटो। फोटो अपलोड करने के यहाँ पे देखिए click here to crop photo है ना, इस पर क्लिक करके आप क्रॉप कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है फर्स्ट वाले ऑप्शन में आपको क्या क्या डालना है, यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं, ठीक है, पैन कार्ड, आधार कार्ड। तो आप, मैं यहाँ पे आधार कार्ड, मान लीजिए आपको आधार कार्ड अपलोड करना है तो आधार कार्ड पे क्लिक करना है, यहाँ पे अपलोड फाइल पे क्लिक करना है, चूज फाइल करके आधार कार्ड को आप अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है एड्रेस का प्रूफ क्या डालना है, तो आप एड्रेस के लिए इलेक्ट्रिसिटी बिल डाल सकते हैं या फिर रेंट की पावती डाल सकते हैं या फिर राशन कार्ड डाल सकते हैं, ठीक है। तो आप राशन कार्ड भी यहाँ पे डाल सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर आपको राशन कार्ड डालना है तो इस पर क्लिक करना है, अपलोड फाइल पे क्लिक करना है, क्लिक करके यहाँ पे राशन कार्ड आपको अपलोड कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे पूछा जाता है कि आ, मतलब बर्थ का प्रूफ आपको देना है बेसिकली, तो आपका बर्थ सर्टिफिकेट रहेगा तो आप वो अपलोड कर सकते हैं, बोनाफाइड प्रमाण पत्र रहेगा तो वो अपलोड कर सकते हैं, या फिर आपका स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट रहेगा तो उसमें डेट ऑफ बर्थ रहता है, आप वो यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो थर्ड वाला ऑप्शन मैं चूज़ करता हूँ और यहाँ पे मैंने टीसी अपलोड कर दिया है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे वापस से ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, रहिवासाचा पुरवा, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली दो ही ऑप्शन आपको मिलते हैं, तो इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन आपको चूज़ करना है, ग्राम सेवक से या फिर आपका जो तहसील है वहाँ कलेक्टर है वहाँ से आप ले सकते हैं, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी है आपके पास तो वो सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है, ठीक है। इसके बाद आता है इंपॉर्टेंट। इंपॉर्टेंट में क्या है, इतर मतलब कोई भी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट आपके पास है तो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे देखिए जेपीजी पीडीएफ में होना चाहिए और पचहत्तर के बी और पाँच सौ के बी के बीच में होना चाहिए, ठीक है, वो आप ध्यान रखिएगा।
इतर में कोई भी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट है तो आप अपलोड कर सकते हैं, राशन कार्ड भी अपलोड कर सकते हैं या फिर आधार कार्ड का ना आधार कार्ड कर सकते हैं। फिर घोषणा पत्र में, स्वयं घोषणा पत्र में बेसिकली आपको क्या करना है, यहाँ पे फॉर्मेट दिखेगा, इस पर क्लिक करके पहले आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे फोटो चिपकाना है, अपना नाम, पिताजी का नाम, इसके बाद आधार नंबर है तो आधार नंबर डालिए, व्यवसाय डालिए, ठीक है, कहाँ पे रहते हैं वो डालिए, फिर ठिकाना, दिनांक, फिर आपका साइन जो उसने मतलब जो अप्लाई कर रहे हैं उनका साइन, फिर जो अप्लाई कर रहे हैं उनका नाम, ठीक है, प्रॉपरली डाल के इसको भी स्कैन कर लेना है, स्कैन करके इसको अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए मैंने आधार कार्ड अपलोड कर दिया और स्वयं घोषणा पत्र में वो जो घोषणा पत्र मैंने डाउनलोड किया था, प्रॉपरली टाइप किया था, फोटो चिपकाया था, उसको यहाँ पे अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाएंगे, यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट को आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करेंगे ये देखिए अपलोड हो गया है, ओके कर देना है। अब आता है पेमेंट की बारी, तो यहाँ पे thirty three point six zero rupees यहाँ पे पे करना पड़ता है। यहाँ पे पुष्टि करा पे क्लिक करना है, कोई भी ऑप्शन यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, for example debit card, credit card use कीजिए, मतलब चूज़ कीजिए और यहाँ पे ओके कर देना है। जैसे ओके करेंगे प्रोसीड फॉर पेमेंट, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, आप क्यू आर कोड यूज़ कर सकते हैं, क्यू आर कोड मोस्टली लोग यूज़ करते हैं, आप क्यू आर कोड यूज़ कर लीजिए, अगर नहीं है तो कुछ कोई और ऑप्शन भी आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप यूपीआई भी चूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने यहाँ पे क्यू आर कोड चूज़ कर लिया है, ठीक है, और यहाँ पे मैंने ओके किया है। जैसे आप ओके करेंगे यहाँ पे स्कैनर आ जाता है, तो आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम जो भी आप यूज़ करते हैं उसको ओपन करके आप इसको स्कैन करके पेमेंट कर दीजिए। जैसे ही पेमेंट कर देंगे यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल करके आ जाएगा, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे बैक का ऑप्शन है, आप चाहें तो इसको प्रिंट भी ले सकते हैं, बट लेने की जरूरत नहीं है, आप बैक कर दीजिए सीधा। जैसे ही बैक करेंगे यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी, नेम, सर्विस, आपने senior citizen certificate के लिए अप्लाई किया है, डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया है, इस बार रिसीप्ट भी चाहे तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और ये इन प्रोग्रेस करके दिखा रहा होता है। अब सवाल ये आता है कि जब प्रोसेस हो जाता है तो कैसे दिखता है। जैसे प्रोसेस हो जाता है ना तो यहाँ पे अप्रूव करके आ जाता है और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन भी आ जाता है। आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, क्लिक करके आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए डाउनलोड हो गया है, ठीक है। अब आपको मिल गया है बेसिकली। अब आप चाहें इसको जहाँ भी चाहें यूज़ कर सकते हैं। अभी सवाल ये आता है कि कितना दिन लगता है ये सर्टिफिकेट आने में, मतलब ये कार्ड आने में कितना समय लगता है। तो अराउंड सेवन डेज आप पकड़ सकते हैं, सात दिन कम से कम लगता है, ठीक है, पाँच से सात दिन लगता है और आपका ये कार्ड जो है आ जाता है। तो I hope आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कैसे अप्लाई करना है और प्रोसेस क्या है। ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। आप मुझे Telegram, Instagram और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं, ऐसे डिटेल्स हम डालते रहते हैं, तो आप वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। सारे लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and all the best.